नमस्कार दोस्तों, मैं आपका चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हरी मिर्च के औषधीय गुणों के बारे में। हरी मिर्च का प्रयोग खाने का जायका बढ़ाने के लिए किया जाता है। कई व्यंजनों के साथ ही हरी मिर्च का अचार भी बहुत चाव से खाया जाता है। हरी मिर्च की खासियत सिर्फ इसके तीखेपन तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसके कई औषधीय गुण भी हैं जो कि साबित हो चुका है विभिन्न वैज्ञानिक अनुसंधानों में। तो चलिए जानते हैं हरी मिर्च के विभिन्न औषधियों के बारे में और इसके विभिन्न फायदों के बारे में। इम्यूनिटी बढ़ाता है हरी मिर्च का सेवन। कमजोर इम्यूनिटी के कारण सर्दी, जुकाम, एलर्जी या फिर शारीरिक कमजोरी की समस्या हो सकती है। ऐसे में हरी मिर्च का सेवन कर आप अपने इम्यूनिटी को सुधार सकते हैं। रिसर्च में यह पाया गया है कि हरी मिर्च में vitamin A, vitamin C, iron, potassium और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये पोषक तत्व हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने में काफी मददगार होते हैं। तो हरी मिर्च का सेवन कर आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं। दिल के लिए फायदेमंद है हरी मिर्च का सेवन। रिसर्च में यह भी पाया गया है कि हरी मिर्च में कैप्साइन नामक कंपाउंड पाया जाता है। यह कंपाउंड हृदय रोगों की समस्या को दूर करने और हृदय को मजबूती प्रदान करने में फायदेमंद होता है। डायबिटीज में भी फायदेमंद है हरी मिर्च का सेवन। जैसा कि हमने बताया है कि हरी मिर्च में कैप्साइन नामक कंपाउंड पाया जाता है जो कि एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज से लैस होता है। तो हरी मिर्च का सेवन कर मधुमेह को कंट्रोल किया जा सकता है। हरी मिर्च का सेवन करें पाचन क्षमता को दुरुस्त। पाचन क्रिया को सुचारू रूप से बरकरार रखने के लिए मिर्च की अहम भूमिका होती है। रिसर्च में पाया गया है कि हरी मिर्च गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल जो भी विकार होते हैं उस पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। दरअसल गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम में अपच के लक्षण, दस्त और कब्ज जैसी समस्याएं शामिल होती हैं जो कि खराब पाचन तंत्र का परिणाम होती है। रिसर्च में यह भी पाया गया है कि मिर्च में पाया जाने वाला कैप्साइन कंपाउंड गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्या को दूर करने में भी काफी मददगार होता है। आंखों के लिए भी फायदेमंद है हरी मिर्च का सेवन। आंखों को स्वस्थ रखने के लिए हरी मिर्च काफी फायदेमंद है। शोध में यह पाया गया है कि हरी मिर्च में ल्यूटीन, विटामिन ए और जैक्सेंथिन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होता है। इसके इन्हीं गुणों के कारण आंखों के स्वास्थ्य के लिए हरी मिर्च काफी फायदेमंद हो सकता है। सर्दी और साइनस में भी फायदेमंद है हरी मिर्च का सेवन। सर्दी और साइनस से लड़ने में हरी मिर्च अहम भूमिका निभा सकता है।
यहाँ हरी मिर्च में पाया जाने वाला कैप्साइसिन का महत्वपूर्ण योगदान होता है। रिसर्च में यह भी पाया गया है कि लगातार दो हफ़्ते तक कैप्साइसिन नोज़ स्प्रे का इस्तेमाल राइनाइटिस अर्थात बंद नाक पर प्रभावकारी असर डालता है। त्वचा के लिए भी फ़ायदेमंद है हरी मिर्च का सेवन। हरी मिर्च विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जिसे त्वचा के लिए खास माना जाता है और विटामिन सी त्वचा में कोलेजन बढ़ाने का काम करता है। विटामिन सी का प्रयोग करके त्वचा को चमकाने, एंटी एजिंग और सूर्य की हानिकारक किरणों से बचाव किया जा सकता है। गंजापन दूर भगाने में भी फ़ायदेमंद है हरी मिर्च का। हरी मिर्च में पाया जाने वाला कैप्साइसिन कंपाउंड गंजेपन की समस्या से भी निजात दिलाने में मददगार हो सकता है। ये रिसर्च में पाया जा चुका है। तो देखा दोस्तों, कितने सारे फ़ायदे हैं हरी मिर्च के। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें वीडियो को और शेयर करें। साथ ही ये भी बताएँ कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।